दुनिया में सबसे खतरनाक देश अभी फिलहाल के लिए चीन बन गया है। चीन मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि चाहे वह इंडिया की बात करें या फिर ताइवान की बात करें, वियतनाम की बात करें, चाहे हम जिनके लिए भी बात करें, सबके लिए यह चीन अभी खतरा बनते जा रहा है। खतरा इसलिए बनते जा रहा है, एक तरह से इनडायरेक्टली रूप से पाकिस्तान के लिए भी है, श्रीलंका के लिए भी है। लेकिन इन लोग क्या कर रहा है, उससे कर्ज ले रहा है, तो भले इन लोग के अपना दोस्ती इजहार करने का मन है, इन लोग अपना दोस्ती को उसके सामने इजहार कर रहा है, हालांकि ये अलग मैटर है, लेकिन उसको अपने जाल में फंसाते हुए उसका क्या करता है, किसी का ग्वादर पोर्ट लीज पर ले लेता है, तो किसी का हम्बनटोटा बंदरगाह लीज पर लिया हुआ है, और भी कई तरह के इस पर है जो अपने क्षेत्र में अपने ज़बरदस्ती अपना कार्य करा रहा है, उनको कर्ज के जाल में फंसाकर। इसी तरह से भारत तो इनसे कर्जा लेता नहीं है, तो भारत को ये किस प्रकार से फंसाएगा, ताइवान भी इसी तरह इनसे कर्जा लेता नहीं है, तो इन दोनों को ये नहीं फंसा पा रहा है। इसके वजह से क्या कर रहा है कि दुनिया में ये इन देश, इन दो देशों को डायरेक्टली रूप से हिट करने की कोशिश करता है, लेकिन हर बार चाइना नाकाम हो जाता है। चाइना दुनिया में वन चाइना पॉलिसी लाना चाहता है, यानी जितना भी चाइना का इर्द गिर्द का इलाका है, तिब्बत उसी का बोलता है कि हमरे है, उसके बाद ताइवान बोलता है हमरे है, उसके बाद बोलने लगेगा कंबोडिया भी मेरे है, अभी फिलहाल बोल रहा है। उसके बाद अक्साई चीन बोलता है मेरा है, अरुणाचल प्रदेश बोलता है मेरा है, सेवन फिंगर चोटा का का ये सब बोलता है, कुछ समझ में नहीं आता है। चाइना चोटा दुनिया में जितना चीजें सब बोलता है चाइना हमरे, उधर जो दक्षिण चीन सागर है वो भी बोलता है हमरे है, पूरा सब चीज पूरा चाइना बोलता है हमरे। अब यहाँ हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि जब चाइना इतने सारे देशों पर जब कब्जा कर रहा था, जैसे अभी तिब्बत पर कब्जा कर लिया, हमारे अक्साई चीन को छीन कर ले गया उन्नीस सौ बासठ के वार में, तब सारी दुनिया कहाँ पे थी, अमेरिका उसमें आगे क्यों नहीं आया। तो देखिए सबसे पहले बात करें हम लोग के तिब्बत के बारे में। तिब्बत को चाइना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में छीन के ले गया, यानी उसको अपना कब्जा में कर लिया। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में अपना कब्जा में करने के पश्चात क्या हुआ कि जब उससे पूछा गया, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में जब चाइना ने तिब्बत को कब्जा कर लिया, उसके बाद बहुत बार ऐसे है जब पूछा गया कि तिब्बत पर तुमने क्यों कब्जा किया, उसे छोड़ दो, ये आ, कानूनी अपराध है। तो इस तरह से उन्होंने क्या किया कि हर बार वह वीटो लगा देता है, दुनिया का कोई भी देश उससे लड़ ही नहीं पाता है, क्योंकि वीटो में क्या होता है, कोई भी देश आप किसी भी मुद्दा को लेकर उठा रहे हैं, कोई देश अगर वीटो लगा दिया वो मुद्दा खत्म, शांत हो गया उस देश पर। इसीलिए क्या होता है कि ये बार बार वीटो लगा के इस मुद्दा को शांत कर देता है। हालांकि अब हम लोग यह देखना है कि जिस समय चीन तिब्बत पर कब्जा कर रहा था उस समय हम लोग देखते हैं कि ये अमेरिका और रूस क्या कर रहे थे। हालांकि रूस अभी फिलहाल इसी के तरफ है, तो हम लोग रूस को छोड़ते हैं। सबसे पहले हम लोग अमेरिका को समझने की कोशिश करते हैं। अमेरिका ये क्या कर रहा था, चोटा रूस को चारों ओर से घेरने में लगा हुआ था। अभी घेरने में इसलिए लगा हुआ था क्योंकि रूस अमेरिका से बाद में आज़ाद होकर काफ़ी तेज रफ्तार से बढ़ रहा था, काफ़ी तेज गति से वृद्धि कर रहा था। और द्वितीय वर्ल्ड वार खत्म होने के पश्चात अमेरिका और रूस में दरारें आ गई थी परमाणु बम के कारण, क्योंकि अमेरिका ने दुनिया में किसी को नहीं बताया था कि मेरे पास परमाणु बम है। वही उसी बात को लेकर रूस ने उस पर नाराजगी जताई थी और ये दोनों में डिस्टेंस यानी दूरियां बढ़ गई थी। इसके वजह से लेके अभी फिलहाल क्या हो रहा है कि उस समय उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में ये दोनों के बीच में दरारें थी। रूस उसको बोल रहा था आज हम तुमको छोड़ेंगे नहीं, खत्म कर देंगे। उधर से अमेरिका बोल रहा था आज हम तुमको नहीं छोड़ेंगे, खत्म कर देंगे। इस तरह से दोनों के बीच में काफी विवाद चल रहा था। यहाँ तक मतलब कि यहाँ तक कि परमाणु हमला भी होने वाला था, बाल बाल बचे हुए। उन्नीस सौ उनसठ में क्या हुआ, रूस का एक कमांडर था, उन्होंने यहाँ तक का आदेश दे दिया कि रूस पर यानी अमेरिका पर परमाणु हमला कर दो। उन्होंने यहाँ पे रूस का एक नियम है कि ये दो व्यक्ति का यानी कि इसका जो दो व्यक्ति होता है उसका ये बात सुनता है। वहाँ पे दो टू स्टेप वेरिफिकेशन, जैसे अभी हम लोग बोलते हैं ना टू स्टेप वेरिफिकेशन, उसी तरह से वहाँ पे क्या था, एक आदमी तो बोल दिया था, लेकिन दूसरा का जब वहाँ जब बॉर्डर पे था ना वो बोल दिया था चोटा जो अमेरिका के पास था से, और दूसरा जो रूस में बैठल था वो चोटा परमिशन दिया ही नहीं। इसके वजह से क्या हुआ, परमाणु हमला टल गया। इधर से अमेरिका जो था यहाँ से ये भी एकदम निकल गया यहाँ रसिया के लिए, इसको कि उसको भी हम पूरा मार के बम उम उड़ाइए देंगे चोटा। तल तक इसका छोटा मौसम खराब था, इसका यहाँ जो हेलीकॉप्टर वजह यहाँ से उड़ा था सीसी में गिर गया। हालांकि शुक्र था कि सब इसका डिटोनेटर था जो बम का वो सब सब बंद था, लेकिन छोटा अमेरिका पूरा साफ हो गया था उस दिन, लेकिन यहाँ पे बंद था, इसके वजह से बच गया। कई डिटोनेटर इसका चालू भी हो गया था, लेकिन आ, बाल बाल ये बच गया। और यहाँ पे क्या हुआ, रसिया पे हमला नहीं कर पाया और ये रसिया भी इस पर हमला नहीं किया और उस समय बच गया। ये दोनों जब आपस में जब यहाँ पे उस समय टकरा रहे थे तो उसी समय इसका फायदा उठाते हुए चीन ने क्या किया, चीन जो है वह तिब्बत पर कब्जा कर लिया। तिब्बत वाले इतने सीधे साधे लोग हैं, ये लोग ज़्यादा अपने धर्म पर ध्यान देते हैं, दुनियादारी भाड़ में जाए क्या है क्या नहीं। इन लोग क्या करते हैं कि अपने लोग अपने धर्म पे उस समय ध्यान दिए, उतना विरोध विरोध कुछ नहीं किए। चीन आया लेके चल गया तिब्बत को। अब तिब्बत को पूरा लेके जाने के पश्चात क्या हुआ, कई बार इस मुद्दे को उठाया गया, आज भी यूएनओ में इस मुद्दा को उठाया जाता है, लेकिन चाइना सिर्फ और सिर्फ बोलता है वीटो, कुछ नहीं बोलता है छोटा वीटो के अलावा, सिर्फ और सिर्फ वीटो लगाता है। तो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में जब चाइना ने तिब्बत पर जब कब्जा कर लिया तो उस समय अमेरिका इसका साथ इसलिए नहीं दे पाया क्योंकि उस समय अमेरिका के मुंडी पर आके रूस बैठ गया था परमाणु बम लेके चोटा, इसलिए क्या हुआ था कि अमेरिका किसी के युद्ध में नहीं गया। हालांकि आप लोग भी समझ लीजिए, आपका घर में खुद मातम पसरा हो तो आप लोग दूसरा के मातम पसरा हुआ उसमें आप शोक मनाने के लिए क्या जाइएगा, कुछ नहीं। इसी तरह से इसका घर में खुद मातम है, अमेरिका के घर में चोटा, यहाँ पे रूस यहाँ पे खुद आ गया इसका यहाँ परमाणु बम लेके, ये कौन सी जाएगा चाइना में यहाँ इन्वॉल्व होने के लिए इसका। तो उन्नीस सौ उनसठ से साठ इकसठ बासठ तक पूरा दुनिया उलझा रहा, रूस और अमेरिका एक दूसरे में उलझा रहा। इसके पश्चात क्या हुआ, उन्नीस सौ उनसठ में जब चीन इस पर कब्जा कर लिया तो उन्नीस सौ बासठ में इंडिया इंडिया पर भी हमला बोल दिया और इंडिया पर हमला करके क्या हुआ, अक्साई चीन को यह लेके चला गया और अरुणाचल के प्रदेश के भी कुछ भाग को यह कब्जा कर लिया। और यहाँ से इस भाग को लेके जाने के पश्चात क्या हुआ कि जो चाइना था वह फिर से अपने युद्ध रोक दिया। छोटा वो युद्ध में समझ में नहीं आता इंडिया के कहाँ तक ले जाता। इंडिया लगातार की स्थिति इंडिया का दिन प्रतिदिन दयनीय होती जा रही थी, इंडिया के जीतने की स्थिति में बहुत कम थी और यहाँ से लेके जाते जा रहा था जाते जा रहा था, इंडिया की हालत पूरा खराब कर दिया था।
और उसी समय उसके बाद से डायरेक्ट ये 2020 में फिर एंट्री मारती है, क्योंकि उसके बाद से दुनिया इधर उधर नहीं उलझी है। 2020 में डायरेक्ट ये एंट्री मारती है और 2020 में एंट्री मारने के पश्चात जब दुनिया पूरा कोरोना के महामारी के चपेट में था तो यहाँ पे फिर से चाइना घुसने की कोशिश करता है गलवान घाटी में। लेकिन गलवान घाटी में आने के बाद ये टिकता नहीं है, इंडियन आर्मी इसका बैंड बजा के वापस भेज देती है। इंडिया का लगभग 18 से 20 जवान शहीद हुए थे और चाइना का लगभग 40 से 44 जवान शहीद हुए थे। हालांकि इसका पूर्ण रूप से रिपोर्ट का खुलासा नहीं करता, लेकिन लगभग 44 जवान शहीद हुए थे गलवान घाटी में 2020 ईस्वी में। यहाँ पे इसको सबक सिखा भेज दिया। उसके बाद से फिर इसका हिम्मत नहीं हुआ आवे सो, क्योंकि इंडिया के पास उसके बाद से फ्रांस से राफेल मंगा लिया इंडिया, उसके बाद से हिम्मत नहीं करता कि इंडिया के पास जाए सो। अब पूरी दुनिया में जब मास्क के लिए दुनिया परेशान थी, चोट्टा के यहाँ हमला बोल देता है इंडिया में। भारत का प्रधानमंत्री 2020 में पूरा इतना एक्टिव नहीं हुए रहते तो शायद फिर से चाइना कुछ ना कुछ भारत का हिस्सा से ले जाता, लेकिन वह नहीं ले पाया। यहाँ तक कि लाठी से मार के मुरा दिया था चोट्टा, बिना हथियार के था हिंदुस्तान वाले से चौवालीस को मुरा दिया। अगर हथियार के कसम मार रहा था लाठी डंडा तो उन लोग के कितना मुरा दिया रहता मार के। रूस यूक्रेन के वार में जब दुनिया का ध्यान जब पूरा उधर भटका था शुरू शुरू कब हुआ था, शायद 24 फरवरी 2022 को जब ये वार जब स्टार्ट हुआ था, रूस और यूक्रेन का जब वार स्टार्ट हुआ था, तब यहाँ पे सारी दुनिया का ध्यान इधर जब केंद्रित था, उस समय इन्होंने फिर से क्या किया कि ये फिर से जाके ताइवान में फिर से इन्होंने जाके घुसने की कोशिश किया, ताइवान में घुस गया चोट्टा। ये जब भी दुनिया इधर उधर भटकता है चोट्टा चीन कहीं ना कहीं घुस जाता है। चीन का एक नियम है, चीन चोट्टा देखता है दुनिया में सब उन्हें उन्हें फसल है, कने कने फसल है, अच्छा अच्छा अभी मस्त मौका है, चल। इसके पश्चात वो क्या करता है, मस्त मौका का इंतजार करता है और उसके बाद उसका घर में जाके डाका डाल देता है। इस तरह से ताइवान में क्या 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 कि रूस और यूक्रेन का उधर से फंसा हुआ है, तब तक इधर से क्या किया, अमेरिका भी उधरे परेशान है, सब दुनिया बहुत सारा देश उधर परेशान है, तब तक ये आके इधर ताइवान के घर घुस गया। ताइवान के थोड़ा सा दबा लेता है जमीन उमीन, चोटा बोलता है ये वाला हमारा, ये वाला हमारा, सब बोलता है हमरे है। चोटा ये चाइना से कुछ पूरा दुनिया परेशान हो गया। चाइना दुनिया में एक ही बात बोलता है कि पूरा दुनिया में मतलब कि वन चाइना पॉलिसी फॉलो होना चाहिए। वन चाइना पॉलिसी क्या है कि उसके अनुसार तिब्बत, तिब्बत भी उसी का भाग है और ताइवान भी है वह भी चाइना का ही भाग है। लेकिन ताइवान वाले खुद बोलते हैं कि हम एक स्वतंत्र राष्ट्र मानते हैं, हम चाइना का कोई भी भाग नहीं मानते हैं। चीन चोटा अपने चाल में हर बार सफल या कामयाब इसलिए हो जाता है क्योंकि चीन जो है वह पुराना विवाद को छोड़कर छोटा नया नया विवाद खड़ा करता है। क्या क्या उन्नीस सौ उनसठ में जब तिब्बत को कब्जा लिया तो उस विवाद को छोड़ दिया, उन्नीस सौ बासठ वाला फिर से एक नया विवाद खड़ा कर दिया, इंडिया का अक्साई चीन को इन्होंने क्या किया, कब्जा कर लिया। अब भारत तिब्बत को मांगे या तिब्बत को छोड़ने की बात करे या अक्साई चीन को, तो इसलिए भारत अक्साई चीन का बात करने लगा छोड़ने, हालांकि छोड़ा नहीं, लेकिन तिब्बत का मुद्दा तो सदै के लिए भूल गया भारत, क्योंकि भारत का अक्साई चीन वहाँ पे चल गया और अक्साई चीन को बचाने के लिए तिब्बत भाड़ में जाए, इसलिए अक्साई चीन का मुद्दा भारत पकड़ के रह गया। इसलिए चीन क्या करता है कि जब तक एक कांड करता है उसके जस्ट बाद दूसरा कांड कर देगा, ताकि इस कांड का नाम ना ले, भले मेरा आगे वाला कांड चल जाए, जो कारनामा किए चल जाए तो कोई बात नहीं है। हालांकि वही वाला बात होता है, जब घर में क्या होता है कि कोई बच्चा अगर नया बच्चा जन्म लेता है तो अभी फिलहाल जब तक ये बड़ा नहीं हुआ है तब तक इसको लालन पालन खूब होता है। इसके जस्ट पश्चात जब दूसरा बच्चा आ जाता है सब उसमें उलझ जाते हैं, पहला वाला का कोई वैल्यू नहीं भैया चलो निकल निकल तो पहले फुर्सत में, और दूसरा वाला में सब उलझ जाता है। इसी प्रकार से यहाँ पे चाइना का क्या होता है कि चाइना जैसे पहला कारनामा किया उसके जस्ट पश्चात दूसरा कारनामा कर देता है, दुनिया इसका पहला कारनामा भूल जाती है, दूसरा कारनामा पे ध्यान देती है। इसी प्रकार से यहाँ पे क्या हुआ कि रसिया यूक्रेन के वार में चाइना काफ़ी प्रॉफिट उठाया, काफ़ी फायदा उठाया, वहाँ से तेल सस्ते दाम में खरीदा, इधर छोटा महंगा में बेचा, अपने देश में इस्तेमाल किया, स्टॉक रखा, दुनिया में इधर ताइवान को इधर परेशान कर रहा है। एक बार आप लोगों को याद होगा ऐसे छः महीना पहले जब ताइवान में नैन्सी पेलोसी यानी अमेरिका का एक उच्च कोटि का एक मंत्री आए हुए थे नैन्सी पेलोसी, उस समय इन्होंने क्या किया था, उस समय भी ताइवान को इन्होंने काफ़ी अधिक धमकियां दी थी। ताइवान पर भी उन्होंने युद्ध का जो सायरन बजाया जाता है यहाँ तक कि वो सायरन भी बजा दिया था। और ये अंततः जब इसे पूछा जाता है कि आप इस प्रकार के कारनामा क्यों करते हो, तो ये जवाब देते हैं कि हम अपने युद्ध अभ्यास कर रहे हैं, यानी हम अपने तैयारी कर रहे हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हो अपनी राय कमेंट में जरूर देना। तब तक के लिए धन्यवाद।